हरिओम, जय श्री कृष्ण। एक बार फिर से कर्मकांड बाय आनंद पाठक में आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। और जैसे बहुत लोगों ने मुझे पूछा था कि पुरुषोत्तम भगवान को दीपदान वैसे या फिर किस तरह से किया जाए, क्योंकि पुरुषोत्तम माह में दीपदान करने का बहुत ही अधिक महत्व है। और जैसे शुरुआत के वीडियोस में मैंने बताया भी था, जब यह महीना आरंभ हुआ तो उसमें दो प्रकार भगवान ने स्वयं अपने ही मुख से कहा है कि अगर हो सके तो गौ माता के घी का दीपक प्रज्वलित करें या फिर तिल के तेल का दीपक प्रज्वलित करें। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि मैं स्वयं ही, जैसे आप यहाँ देख सकते हो कि भगवान नारायण अर्थात पुरुषोत्तम है और दोनों साइड माँ तुलसी मैया है, वृंदा है, और जैसे पीछे जो आप देख रहे हो वो श्रीपर्णी का जो सेवन का वृक्ष होता है श्रीपर्णी, वो है। यहाँ पर एक पीपल का पेड़ जो जस्ट अभी ही बोया हुआ है गमले में, वो भी है। तो अर्थात एक प्रकार से सभी पवित्र जो चीज़ चीज़ शब्द नहीं, लेकिन जो पवित्र जहाँ पर साक्षात नारायण का स्वरूप है या जिसमें नारायण का स्वरूप है, उनके सामने हम आज दीपदान करने वाले हैं। तो दीपदान कैसे किया जाता है, और अगर मैं बात करूँ पंचरात्रि व्रत जो 12 अगस्त एकादशी से आरंभ होकर 16 अगस्त बुधवार युक्त अमावस्या के दिन पूर्ण होगा। और जो पंचरात्र व्रत की महिमा है कि जो लोग पूरे महीने कुछ नहीं कर पाए हैं वो पंचरात्र व्रत कर सकते हैं आदि आदि, उसके भी मैंने वीडियो बना दी है। लेकिन उन पंचरात्र में या उस 5 दिवस में या एटलीस्ट एक दिन भी अगर आप चाहे तो इस प्रकार से दीपदान कर सकते हो। दीपदान करने से तीव्र से तीव्र दरिद्रता पुरुषोत्तम भगवान की कृपा से पूर्ण हो जाती है, दूर हो जाती है। कुछ भी ज़्यादा कोई अधिक विधान नहीं है, कुछ भी विशेष कुछ इसमें करना नहीं है। केवल और केवल मैं यहाँ पर स्वस्तिक के ऊपर 5 दीप करने वाला हूँ। आप चाहो तो एक दीपदान भी कर सकते हो, आप चाहो तो 3 भी कर सकते हो, आप चाहो तो 5 भी कर सकते हो, आप चाहो तो 11 भी। जितने अधिक दीप करोगे उतना भगवान की कृपा पूर्ण रूप से प्राप्त कर पाओगे। तो मैं इसलिए 5 दीपदान आज करने वाला हूं और आपको वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं, क्योंकि पंचरात्रि व्रत है तो पंच दिवस और पंच दीपदान और भगवान पुरुषोत्तम को वो अर्पण करने हैं। तो कैसे करना है, तो अब उसके लिए क्या प्रिपरेशन करना है, पहले से क्या सारी सामग्री आदि आपको रेडी रखनी है, अब वो देखिए। तो जैसे आप देख सकते हो, मैंने कहा दीपदान के लिए अब ये ज़रूरी नहीं है, अगर हाँ आपके पास तुलसी मैया अर्थात तुलसी जी का पौधा है या तुलसी के सान्निध्य में इस प्रकार से भगवान नारायण को रखकर जो भी पवित्र वृक्ष है, चाहे वो तुलसी मैया हो, पीपल का पेड़ हो, जैसे ये गमले में लगाया हुआ है, तो वहाँ पर भगवान ऐसे नारायण को रखिए। और मैं फिर से स्पष्टता करता हूँ कि मान लीजिए कि अगर आप इस प्रकार से भी दीपदान नहीं करना चाहो और मंदिर में ही भगवान है, तो मंदिर में ही भगवान नारायण या शालिग्राम भगवान या श्री कृष्ण के सामने भी दीपदान कर सकते हो। अब सबसे पहले ऐसे स्वस्तिक बना दीजिए। मैंने यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने स्वस्तिक बनाया हुआ है। अब इसमें स्वस्तिक बनाने के बाद जैसे मैंने मिट्टी के दिए भी रेडी की है और इसमें गौ माता का घी है। आप चाहो तो मैंने जैसे कहा कि अगर परिस्थिति सही है, अच्छी है, तो आप इस प्रकार से दिए गौ माता के घी के ही बना के रेडी रखें या प्रज्वलित करने चाहिए। अब मैं जैसे ये स्वस्तिक आपने देखा, पहले से ही स्वस्तिक ऐसे बना लीजिएगा और एक एक करके जो दीप है, जैसे एक दीप मैंने इस स्वस्तिक के कोने में रखा, दूसरा दीप है जो मैंने यहाँ पर कोने में रखा, तीसरा दीप है जो मैं यहाँ पर कोने में रख रहा हूँ और चौथा जो दीप है वो यहाँ रख रहा हूँ और जो मध्य में पांचवा दीप है वो यहाँ रख रहा हूँ। तो पहले से ऐसे पंच दीपदान अगर आप देख सकते हो तो पहले से पंच दीपदान रेडी करके ऐसे कर सकते हैं। आप गौ माता के घी का भी कर सकते हैं मिट्टी के दिए में, आप चाहो के चाहो तो चांदी के दिए में, पीतल के या तांबे के किसी भी धातु के उसके अंदर भी आप चाहे तो दीपदान कर सकते हो, या फिर मिट्टी का ही दीपदान सबसे उत्तम है। तो स्वस्तिक में ऐसे मैंने दीपदान किए हैं और आप अब देख सकते हो कि भगवान नारायण पुरुषोत्तम के सन्मुख ये पूरे दीपदान हम करने वाले हैं। जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि उनके बाजू में दोनों साइड पे मैया तुलसी है, वृंदा है, और समीप में जो अभी मैंने एक पीपल का पेड़ जो गमले में ही लगाया हुआ है, पीछे आप देख सकते हो कि श्रीपर्णी जो सेवन का वृक्ष है वो है। और इस प्रकार से भगवान पुरुषोत्तम को हम दीपदान करेंगे। तो अब हम दीप प्रज्वलित करते हैं। वैसे आप दीपदान करते समय जो भी श्लोक या मंत्र चाहे तो बोल सकते हैं, जैसे अग्नि ज्योति, रवि ज्योति, चंद्र ज्योति तथैव च उत्तमः सर्वज्योतिनां दीपोऽयं प्रतिगृह्यताम, या शुभम करोतु कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योति नमोस्तुते, ये भी बोल सकते हो। या फिर आप चाहो तो जैसे सर्वोत्तम पुरुषोत्तमाय नमः, बस यह एक श्लोक या मंत्र जो है भगवान श्री पुरुषोत्तम हरि का नाम, उसी को बोलते बोलते ऐसे दीपदान कीजिए, दीप ऐसे प्रज्वलित कीजिए। आप अभी जैसे देख रहे हैं कि हमने पंच दीपदान प्रज्वलित कर दिए हैं। ये सारे जो दीप है वो भगवान श्री हरि को हम अभी समर्पित कर रहे हैं। और दोनों हाथों से फिर नमस्कार करके भगवान श्री हरि को प्रार्थना करनी है कि हे भगवान पुरुषोत्तम, जैसे आपने अपने इस पुरुषोत्तम मास महात्म्य की कथा में आपने ही जैसे कहा है कि जो कोई भी भक्त मुझे दीपदान प्रज्वलित करके करेगा गौ माता के घी का या तिल के तेल का, उसके सभी दुख, दरिद्रता, सारे संकटों का मैं विनाश कर देता हूँ। आदि व्याधि उपाधि जीवन में जो कुछ भी है उन सभी का मैं विनाश करता हूँ और आने वाली कई पीढ़ियों तक उसके घर में मैं सदैव लक्ष्मी जी के साथ निवास करता हूँ। तो इस प्रकार से कोई भी मनुष्य चाहे तो अपने मंदिर में ही भगवान श्री हरि पुरुषोत्तम के सामने, श्री कृष्ण के सामने, या जहां पर भी आप चाहे तो शिवालय में भी दीपदान कर सकते हो, वृंदावन अर्थात तुलसी जी के सानिध्य में आप कर सकते हो, पीपल का ये पेड़ है तो पीपल के पेड़ के सामने भी आप दीपदान कर सकते हो, मैया तुलसी जी के सामने एक एक दीपदान कर सकते हो। और जैसे मैंने यहाँ कहा कि अगर आप पंचरात्र व्रत करते हो पाँच दिनों का एकादशी से अमावस्या तक, तो प्रतिदिन ऐसे पंच दीपदान सुबह या तो सायंकाल या फिर आप चाहो तो दोनों समय भगवान श्री हरि के सामने दीपदान करके उन्हें समर्पित कर सकते हो। तो जैसे आपने ये देखा कि पंच दीपदान आप चाहे तो पाँच दिवस तक या पंचरात्रि व्रत कहा है तो मैं और सजेस्ट करूंगा, वैसे सुबह भी कर सकते हो, मध्याह्न काल में भी कर सकते हैं, सायं काल में भी कर सकते हैं, लेकिन पंचरात्रि व्रत है तो मैं यही कहूँगा कि सुंदर से संध्या काल के पश्चात सायं काल में या रात्रि काल में ही ऐसे आप भगवान नारायण के सामने पंच दीपदान कर सकते हो। एक भी करेंगे ना तो भी बहुत है। दीपदान का महत्व है, एक करो या सौ करो, हाँ जितने अधिक करेंगे अच्छा है, उतना अधिक फल प्राप्त होता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन जैसे मैंने कहा ना कि मैंने यहाँ पर वही माध्यम रखा है कि पंचरात्रि है, पंच दिन है और पंच दीपदान है, तो इस प्रकार से आप भगवान नारायण को दीपदान कीजिए। फिर भगवान पुरुषोत्तम स्वरूप, नारायण के पुरुषोत्तम स्वरूप, पुरुषोत्तम माह के कि ओम श्री पुरुषोत्तमाय नमः या पुरुषोत्तमाय नमः केवल भी बोल के या ह्रीं पुरुषोत्तमाय नमः, किसी भी प्रकार से बस भगवान हरि का स्मरण करो, पुरुषोत्तम भगवान का स्मरण करो और फिर भगवान को इस प्रकार से दीपदान करो। ऐसे दीपदान करने से कितना बड़ा महात्म्य है, इसका वीडियो हमने अपलोड किया था स्पेशली कि दीपदान करने से मनुष्य दरिद्रता से मुक्त होता है, रोगों से मुक्त होता है, या घर में घर में जो भी नेगेटिविटी है वो सारी दूर होती है, निर्धन धनवान होता है। बहुत प्रकार के लाभ है और कोई लाभ मिले ना मिले, लेकिन ये इतना अवश्य याद रखिए कि भगवान पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम मास में अवश्य प्रसन्न होते हैं, उनकी तो कृपा प्राप्त होती ही है। तो इस प्रकार से पंचदीपदान कर सकते हो। अगर हाँ आप भी पंचरात्रि व्रत करके अगर दीपदान करते हो तो जैसे हम सदैव कहते हैं और जैसे आप सदैव हमें Whatsapp पर जो भी व्रत या पूजा पाठ या अर्चना आदि करते हो तो उसकी तस्वीरें भी भेजा करते हैं, उसी प्रकार से आप चाहो तो हमारे Whatsapp नंबर पर अगर इस प्रकार से आप दीपदान करते हो तो अवश्य हमारे साथ वो फोटो या वीडियो शेयर कीजिएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ। आपको आज का यह विषय वीडियो कैसा लगा मुझे बताइएगा, और अगर आपको आज का यह विषय वीडियो पसंद आया हो तो बिना भूले लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके अवश्य घंटे का आइकॉन दबाइएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ। ओम गणेश, जय श्री कृष्ण, श्री पुरुषोत्तमाय नमः।